वीडियो के अंदर मैं आज आपको एयरफोर्स का जो एग्जाम आने वाला है, विशेषकर एयरफोर्स पर ध्यान है, इन वीडियोस के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप इन सारी वीडियोस को देख करके जाएंगे तो आपका इंग्लिश का सेक्शन काफ़ी मजबूत हो जाएगा। अब देखिए, जो भी मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा उनको समझिएगा, आपको ट्राई करिएगा। चलिए मैं ज़्यादा वीडियो में बातचीत नहीं करूंगा, पूरे के पूरा बहुत सारा पेपर है, इसे मुझे सॉल्व कराना है। देखिए, सबसे पहला कॉन्सेप्ट है, ऐसे आप ध्यान से पढ़ेंगे तभी समझ पाएंगे। अगर आपने ध्यान नहीं दिया मतलब आप इसे गलत कर देंगे और आपने गलत ही आज तक याद रखा हुआ है। Thanks God your family and you are safe. देखो, छोटा सा सेंटेंस है लेकिन इसके अंदर बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है। जल्दी से बताइएगा कि ये सेंटेंस सही है या फिर गलत है। अब मैं थोड़ा सा अपनी बातचीत स्टार्ट करता हूं। आपने कभी भी इंपेरेटिव सेंटेंस देखा होगा, आप ही देखिएगा यहाँ कॉमा लग रहा है, इसका मतलब ये सेंटेंस है। योर फैमिली एंड यू, ये प्लूरल है इसलिए यहाँ पर प्लूरल वर्ब आ गई और ये अलग चीज है, ठीक है। इसका मतलब है ये वाला हिस्सा तो बिल्कुल सही है, इसमें तो कोई भी गलती है ही नहीं। अब हमें ये वाला पार्ट हमको देख लेना है, क्या थैंक्स गॉड ये सही होता है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल से बताता हूं, जैसे मैं आपके सामने लिख रहा हूं कि टॉक टू मी, ये लिखना है, इसका मतलब क्या होता है, मुझसे बात करो, ठीक है। और मैं एक दूसरा लिख रहा हूं कि टॉक्स टू मी। अब ये बताइए इन दोनों में सही कौन सा है? ये वाला सही है ना, क्योंकि जो इंपेरेटिव सेंटेंस होता है जिसकी शुरुआत हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से होती है, प्लूरल वाले रूप से होती है, जिसमें कोई भी एस और ईएस नहीं आता है, ऐसी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट होती है। क्या इंपेरेटिव सेंटेंस जिनकी शुरुआत वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से होती है, उनकी जो वर्ब होती है ना मेरे भाई, उसमें कभी भी एस और ईएस नहीं आता इंपेरेटिव सेंटेंस की स्टार्टिंग में। तो आप ये देखिए टॉक और ये टॉक्स है, लेकिन यहां तो आ रहा है, इसका मतलब ये वाला गलत है। अब समझिएगा, थैंक्स गॉड ये लिखा हुआ है, मतलब भगवान को धन्यवाद दो कि भाई योर फैमिली एंड यू, मतलब आपका परिवार और आप एकदम सेफ हो, ये भगवान को आप धन्यवाद दो। इसका मतलब ये इंपेरेटिव सेंटेंस की बात हो रही है। अब इंपेरेटिव सेंटेंस में ये एक वर्ब है, धन्यवाद देना, और ये ऑब्जेक्ट है। तो याद रखना हमेशा कि जब भी कभी इंपेरेटिव सेंटेंस हो तो ऐसे में हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, ना कि उसके साथ एस और ईएस। हमेशा देखो हम क्या बोलते हैं, हे थैंक्स गॉड आपने मेरी इतनी हेल्प कर दी, नो थैंक यू, ऐसे बोलते हैं थैंक्स गॉड। तो उस जगह क्या होना चाहिए, थैंक गॉड। हम थैंक्स नहीं बोल सकते, थैंक गॉड। अच्छा चलो वो छोड़ो, वो ज्यादा हो जाएगा। अब आगे देखिएगा, आगे है कि द पैसेंजर्स, उम्मीद करता हूं ये कॉन्सेप्ट आपके अच्छे से समझ में आया होगा। आगे देखिए, the passengers were asked to carefully get down off the train. अब ये समझिएगा इस सेंटेंस में क्या गलती है। द पैसेंजर ये प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब आ गई, यहां तक बात सही है।
आस्क्ड टू, अब ये समझिएगा, हमें ये ज्यादातर क्या होता है, ज्यादातर क्या ये होता ही है कि टू के बाद अगर इन्फिनेटिव बनेगा तो टू के बाद डायरेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, जब जाकर के इन्फिनेटिव बनता है। और इन दोनों के बीच में कुछ भी आपको लगाना नहीं है, सिर्फ टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये दो लिख देने, यही एक रूप बनता है इनका। तो ये बताइए आप मुझे, टू लिख रहा है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिख रही है, तो इनके बीच में क्या लग रहा है बताओ? केयरफुली है, जो कि गलत है, तो केयरफुली को हमें हटा देना चाहिए। मतलब क्या हो जाएगा, बी वाले पार्ट में एरर हो जाएगा। तो गुरुजी फिर हम केयरफुली को कहां लगाएंगे? केयरफुली एडवर्ब है जो कि ऑब्जेक्ट के बाद में आ जाएगा, ट्रेन के बाद में आएगा, तो केयरफुली यहां पर आ जाएगा। आगे देखिएगा, unless you receive the money order you will not be able to, uh, able to pay your rent. जैसे मैंने बताया था ना आपको, जैसे टू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है, इन्फिनिटिव है, देखो इनके बीच में टू पे के बीच में कुछ आया तो नहीं है ना, मतलब ये सही वाला पार्ट है। तो देखो मैं आपको बता दूं इसमें गलती क्या बनती है, हमेशा याद रखना अनलेस हो या फिर अनटिल हो, तो ऐसे में इसके साथ वाला जो सेंटेंस होगा वो पहली बात तो नेगेटिव नहीं होना चाहिए, एकदम सही है यहां तक, तो इसमें कोई नेगेटिव नहीं है। आगे वाला सेंटेंस नेगेटिव हो सकता है, ये भी एकदम सही बात है, नेगेटिव दे रखा है, ओके। आ, ये देखो कोई एरर नहीं है, तो इस चीज का ध्यान रखें। एक चीज और याद रखें, अगर यहाँ एबल की जगह पर अगर अनेबल होता, क्या होता, अनेबल, तो ये पार्ट बी वाला पूरा गलत हो जाता, क्योंकि अनेबल का मतलब होता है कि इसके अंदर not already है, तो आपको एक्स्ट्रा not नहीं लगाना है। तो देखो एबल जो होता है वो पॉजिटिव है, अनेबल जो होता है वो नेगेटिव सेंस देता है, क्योंकि वो not plus able से मिलकर के बना होता है, ठीक है। जैसे अंटिल है तो इसमें क्या आ गया, टिल में ऑलरेडी not जुड़ गया तो वो अंटिल बन गया, अनलेस में not already होता है, तो ऐसे करके समझ में आना चाहिए। आगे देखो, we usually have the lunch at twelve, मतलब क्या वो ये कह रहा है, सामान्य तौर पर ना हम बारह बजे लंच करते हैं, ये मतलब ये कह रहा है। अब ये समझिएगा आप, क्या ये सेंटेंस बिल्कुल सही है? देखिए एकदम, अ, काम की बात, नो बकवास। देखो भाई ये जो लंच है ना, ये एक कॉमन नाउन होता है, कॉमन नाउन लंच है, लंच में तो आप कुछ भी खा सकते हो, ऐसे कॉमन नाउन होता है, अंडरस्टैंड ना। मैंने कहा लड़की है तो ये क्या एक कॉमन नाउन है, लेकिन अगर मैंने कहा कि, अ, री-, अ, रीना या फिर सीता बोल दिया तो ये प्रॉपर नाउन हो गया, क्योंकि वो नाउन है। खैर छोड़ो, अगर समझ में नहीं आता तो ये बात है। आप ये समझिएगा कि खाने पीने की चीजें, अब देखो ये कॉमन नाउन है तो उनसे पहले दा का इस्तेमाल नहीं किया जाता, इसीलिए लंच डिनर इन सबसे पहले दा का इस्तेमाल नहीं किया जाता। ये आर्टिकल का टॉपिक हो गया। आगे बढ़ जाते हैं। Please tell to me the story, ये सेंटेंस बहुत ही अच्छा सेंटेंस है, ये मैंने कई बार आपको <clears throat> बता रखा है। और देखिए अब यहां पर एक चीज आपको समझ लेनी है, मैं बोलता हूं हमेशा आप इन वीडियोस को देख के भी जाएंगे ना मेरे भाई तो भी आपका उद्धार हो जाएगा, ठीक है। अगर आप टेस्ट सीरीज वगैरह लगा के जाते हैं वो एक अलग बात है, ठीक है, वो एक अलग होता है, उससे क्या होता है ना आपका स्पीड बढ़ता है। बाकी ये कॉन्सेप्ट है, ये आपको वो जो टेस्ट देते हैं ना उनके अंदर हेल्प करते हैं क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में। अब ये समझिएगा, हमेशा आप याद रखना कि कभी भी ना अगर से आ जाता है तो, तो इसमें से के साथ तो टू चलता है, क्योंकि उसमें ऑब्जेक्ट यदि दे रखा है तो से के साथ आपको टू लगाना ही है।
लेकिन अगर टेल दे रखा है, से माने कहना, टेल माने बताना, तो भैया याद रखना कि टेल के बाद कभी भी कोई टू नहीं आता, सीधे ऑब्जेक्ट आता है। लेकिन से के बाद टू आता है, फिर ऑब्जेक्ट आता है। लेकिन टेल के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, कोई टू नहीं आता। तो ऐसे करके याद रखना। आप ये देखो टेल के बाद ये ऑब्जेक्ट दे रखा है, यहाँ टू लिख रहा है, जो गलत है, क्योंकि टेल के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, कोई भी टू नहीं आता। लेकिन हाँ, अगर यहाँ टेल की जगह से होता तो, तो ये एकदम सही था। ये दोनों को आप याद कर लो। आगे देखो, he is not as stronger as his brother, यानी कि वह इतना ज्यादा मजबूत नहीं है जितना उसका भाई है। इतना जितना वाला सेंटेंस है। तो हमेशा मैंने एक चीज आपको बोला है कि भैया मेरे बड़े भाइयों सुन लो, एज एज या फिर सो एज कभी भी दे रखा हो तो हमेशा यहाँ पर पॉजिटिव डिग्री आती है, ना ही कोई कंपैरेटिव आती है, ना ही कोई सुपरलेटिव आती है। हमेशा क्या आती है? पॉजिटिव डिग्री आती है, यानी कि जो एडजेक्टिव होता है वो आता है। तो पॉजिटिव डिग्री आनी चाहिए, मतलब स्ट्रॉन्गर नहीं, स्ट्रॉन्ग आना चाहिए। समझ में आ गया? स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव है, स्ट्रॉन्गर ये कंपैरेटिव है, स्ट्रॉन्गेस्ट ये सुपरलेटिव डिग्री है। समझ में आ गया होगा? एज एज सो एज इनके बीच में हमेशा पॉजिटिव डिग्री लगाते हैं। एक और याद कर लो, अगर टू कहीं दे रखा है और यहाँ एडजेक्टिव आपको लगाना है तो वहाँ पर भी पॉजिटिव डिग्री ही आती है। बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। हंस गए होंगे। अब इधर देखिए, आगे देखिएगा, one of the girls in my class have a car, मतलब वो कह रहा है कि मेरी क्लास के अंदर जो लड़की है ना उनमें से एक के पास ना एक कार है, मतलब वो लड़की है और उसके पास एक गाड़ी के बारे में बता रहा है वो। अब ये समझिएगा हमेशा, अब ये देखो ये वर्ब है ना, ये वर्ब है, इसका मतलब ये वाला हिस्सा इसका सब्जेक्ट है। क्या ये सब्जेक्ट है? तो हमेशा याद रखना सब्जेक्ट में अगर कभी भी कोई प्रीपोजिशन आ रही है तो प्रीपोजिशन से जो पहले जो होता है ना मेरे भाई, उसके ऊपर डिपेंड करती है वर्ब। तो ये बताओ आप मुझे, ये जो वन है वो सिंगुलर है, इसलिए सिंगुलर की जगह पर हमें सिंगुलर वर्ब लगानी है। जा गया। हमेशा याद रखो सब्जेक्ट में अगर कहीं कोई प्रीपोजिशन दे रखी है, ऐसा सब्जेक्ट जो प्रीपोजिशन से मिलके बना होता है, तो उस प्रीपोजिशन से पहले जो होता है उस पर डिपेंड करती है उसकी वर्ब। आ गया समझ में? आ जाएगा, चिंता मत करिए। आगे बढ़ जाते हैं। आगे देखो, my scooter is being serviced so I am going to the office by walk. वो ये कह रहा है कि मेरा जो स्कूटर है ना भाई, वो सर्विस, सर्विस हो रही है, मतलब उसकी पैसे फॉर्म है। आगे कह रहा है इसीलिए I am going to the office, इसीलिए मैं ऑफिस जा रहा हूँ बाय वॉक। मतलब अब देखो स्कूटर है वो सर्विस पर है ना, सर्विस हो रही है उसकी, और इसीलिए मैं ऑफिस जा रहा हूं। एक बात बताओ, इसका मतलब वो पैदल ही तो जा रहा होगा, पैदल की बात कर रहा है, तो यहां पर बाई वॉक नहीं होना चाहिए, यहां पर पैदल का सेंस आ रहा है, पैदल जा रहा है वो ऑफिस, इसलिए ऑन फुट होना चाहिए। इसीलिए बाई वॉक हटा करके यहां पर ऑन फुट होना चाहिए। ठीक है, ये चीज आपको समझनी है, वो ये साइंस के अकॉर्डिंग इसको आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ जाइएगा।
आगे देखिएगा, she had been told by many people that her shiny blonde hair and blue eyes made her stand up in a crowd. देखो भाई ये ब्लॉन्ड क्या होता है, ब्लॉन्ड है सॉरी, ब्लॉन्ड क्या होता है, ब्लॉन्ड का मतलब होता है किसी ब्यूटीफुल, मतलब एकदम हैंडसम, अच्छी सी लुक वाइज एकदम अलग ही स्टाइल सी दिखती है ना, बाल वाल में कलर वलर करा लेते हैं और वो क्या है मतलब स्टाइल एकदम अलग ही टाइप का दिखता है, तो ब्लॉन्ड होता है। अब ये देखिएगा यहाँ पर वो एक चीज समझिएगा, स्टैंड अप, स्टैंड अप का मतलब वही है करा है she had been told by many people, उसने ना कई लोगों को बताया था कि दैट हर, उस लड़की के जो, जो बालों की जो शाइनिंग है ना भाई, और एकदम ब्लू आईज हैं, आय है नीली आईज हैं, तो ऐसे में क्या है वो एकदम है ना अजीब ही एकदम क्राउड के अंदर जो भीड़ हो रही है उसमें एक अलग ही लुक उसका दिखाई पड़ रहा था, ऐसा उसने बोला। तो देखो स्टैंड अप का मतलब तो खड़ा होना था, स्टैंड अप नहीं होना चाहिए, यहाँ स्टैंड आउट होना चाहिए, क्योंकि स्टैंड अप का तो खड़ा होना है, खड़ा होने का कोई मतलब नहीं, इसीलिए वहां पर स्टैंड आउट होता है। स्टैंड आउट का मतलब होता है जैसे आप, जैसे सपोज करो आप किसी पार्टी में गए और वहां पर आप सिर्फ आप एक आ, ऐसे समझो कि आप क्या बोलूं, आपने गंजा बोल्ड करा लिया, कोई बाल वाल नहीं है, तो आप एक, आपका लुक एकदम अलग लगेगा, लगेगा ना। तो ऐसे में क्या होता है उसे वही तो होता है स्टैंड आउट। तो यहाँ पर उसने कहा है कि उसने कई लोगों को बता दिया है कि उसके जो बाल वाले हैं और आई के एकदम है ना ब्लू आईज हो रही हैं, तो ऐसे में जाहिर है कि वो अलग अलग दिखने की बात कर रही है, तो अलग दिखने को तो बोलते हैं स्टैंड आउट। तो ये चीज आपको समझ लेनी है। अच्छा चलो भाई ये लॉलीपॉप वाला है, इसे बताता हूं। देखो एरर्स वो पार्ट है जो कि आपकी इंग्लिश को मजबूत कर सकता है, हर टॉपिक को ये डिपेंड करता है। अब ये समझो, Patrick reached into the pocket of the trouser and pulled out 25 rupees. अब ये समझिएगा क्या ये सेंटेंस है, कभी भी याद रखना ट्राउजर आ जाए ना मेरे भाई तो ये प्लूरल वाली फॉर्म में आता है। ट्राउजर क्या होता है, आपने देखा होगा जैसे पजामा होता है, अरे पाजामा लियो साहब शहर वाली भाषा बोल दी पाजामा। अब पाजामा जायज है, उसके दो पैर होते हैं, चाहे भले वो एक पैर की बात कर रहा है, एक टांग की बात कर रहा है, लेकिन हमें हमेशा ट्राउजर प्लूरल में ही लिखना है, तो यहां पर ट्राउजर्स आना चाहिए। ये क्लियर है ना? चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। अब देखो इनमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन मैं इन सबको समझाऊंगा, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। आप ये देखिए, she was born rich parents, यानी कि वो कह रहा है कि वो जो लड़की है ना भाई, वो धनी परिवार में जो उसके माँ बाप हैं, बहुत पैसे वाले हैं, उनके वहां उसने जन्म लिया था। तो ऐसे में एक बात याद रखना कि बॉर्न के बाद, बॉर्न के बाद किसी अगर परिवार को कोई बात कही जा रही है, किसी परिवार या फिर माँ बाप के द्वारा कोई बच्चा you know पैदा किया गया उसके बारे में बात की जा रही है, तो ऐसे में हमेशा हम ऑफ लगा देते हैं। क्या लगाते हैं? ऑफ लगाते हैं। तो बॉर्न ऑफ यहां पर राइट आंसर होना चाहिए। ओके, कोई डाउट है क्या? यानी कि किसी भी परिवार में अगर कोई जन्म लेने की बात कही जा रही है ना, तो बॉर्न के बाद ऑफ का इस्तेमाल किया जाता है, बस।
आगे देखो, चिल्ड्रन शुड ओबे पेरेंट्स। एक बात आप बताइए, यहाँ पर ये सब मतलब ये पजेसिव वाली बात कही जा रही है, मतलब बच्चों को अपने माँ बाप की आज्ञा माननी चाहिए। बताओ माननी चाहिए कि नहीं माननी चाहिए? बताओ, मानना चाहिए। तो यहाँ का मतलब थोड़ा मैं इसे सेट कर लेता हूँ, कलर आपको दिखेगा, ठीक है, एक सेकंड, अब ठीक है। अब ये देखो, मतलब वो पजेसिव की बात कर रहा है। अब ये एक चीज समझ में आ गई होगी कि चिल्ड्रन जो वो प्लूरल है, और प्लूरल के लिए हमेशा जो पजेसिव लगता है वो देयर लगता है। अगर यहाँ पर ही होता तो मैं यहाँ पर हिज कर देता, अगर यहाँ शी होता तो मैं यहाँ हर कर देता, अगर यू होता तो योर कर देता। ये चीज समझिए आप। आगे देखो कि the child has been missing yesterday, यानी कि वो कह रहा है कि जो लड़का, वो बच्चा है ना भाई, वो कल से मिसिंग है, कल से लेकर के अब तक एकदम मिसिंग है, ठीक है, खो गया वो। अब ये समझो ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो ऐसे में हैज बीन आईएनजी आ रही है, पहचान लिया, इसका मतलब ये टाइम दे रखा है, इसमें कोई डिजिट आ रही है क्या? नहीं, तो मतलब सिंस लगा देना आपको, इसीलिए यहाँ पर सिंस आ जाएगा, सिंस फॉर वाला है वो। I do not like sugar in my coffee. अब ये वाला सेंटेंस यदि मैं आपको दूं ना तो आप हो सकता है काफी गलत ऑप्शंस को आप पसंद कर लेंगे, तो जो गलत हो जाएगा। एक चीज आप देखिएगा, सेंटेंस ऑलरेडी नेगेटिव है, पहली चीज ही मैं आपका जो, जो डाउट बन रहा है उसी पर मैं you know attack कर रहा हूं। ये नेगेटिव है तो इसका मतलब ये तो क्लियर है कि भाई फ्यू वाला ऑप्शन तो आएगा ही नहीं। गुरुजी ऐसे क्यों? क्योंकि आपको पता है ना फ्यू जो होता है, और कंपैरिजन की कोई ऐसी कोई बातचीत नहीं कर रहा, तो फ्यूअर का तो कोई मतलब ही नहीं है। तो ऐसे में ये देखो फ्यू जो होता है वो नेगेटिव शो करता है, लिटिल जो होता है वो नेगेटिव होता है। जब ये फ्यू और लिटिल आता है ना तो वो सेंटेंस में कभी नॉट नहीं आता। अब ये देखिए जब ये ऑलरेडी नेगेटिव है तो जाहिर से जब ऑलरेडी सेंटेंस नेगेटिव दे रखा है तो आगे उसे नेगेटिव तो किया नहीं जाएगा, तो इसीलिए फ्यू वाला तो आएगा ही नहीं। अब, अब बचे आपके मच और मैनी। एक बात आप बताइए, ये जो शुगर है ये अनकाउंटेबल है, तो भाई बाबू आपको याद होना चाहिए कि अनकाउंटेबल के लिए हम मच इस्तेमाल करते हैं। अगर यहाँ पर होता बैग्स होता, पेन्स होता, पेंसिल्स होता, मतलब प्लूरल होता, तो ऐसे में मैं मैनी इस्तेमाल कर देता। तो ये चीज आपको याद होना चाहिए, नेगेटिव है इसीलिए ये इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। The board results are any moment, मतलब वो ये कह रहा है कि भाई जो बोर्ड का जो रिजल्ट है ना वो किसी भी, किसी भी मोमेंट पर क्या किया जा सकता है, आ सकता है। ये ऐसा हम क्या कर रहे हैं, अपेक्षा कर रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई कभी भी ना आ सकता है, किसी भी मोमेंट, अ, दसवीं का बारहवीं का रिजल्ट आ सकता है। तो एक्सपेक्ट यहाँ पर एकदम सही है। देखो लॉन्च का मतलब क्या होता है, लॉन्च का मतलब एक तरह से, अ, क्या बताऊँ मैं, लॉन्च का मतलब होता है शुरुआत करना, कोई कोर्स वगैरह लॉन्च कर दिया मतलब शुरुआत कर दी। कंपाइल, कंपाइल द डिक्शनरी है ना, कंपाइल का मतलब है संकलित करना, इकट्ठा करना, ऐसे करके। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर एक्सपेक्टेड एकदम सही है।
There was not there was no trace fingerprints, तो आपको याद रखना है ट्रेस का मतलब होता है कोई निशान, मतलब वो ये कह रहा है कि फिंगरप्रिंट्स का कोई निशान नहीं था, तो ऐसे में ट्रेस के बाद ऑफ आपको लगाना। जैसे बॉर्न के बाद अगर किसी परिवार में कोई बच्चा पैदा हुआ है, चाहे वो रिच है चाहे कैसा भी है, तो ऑफ लगाते हैं, बॉर्न ऑफ लगाते हैं। वैसे ही ट्रेस ऑफ फिंगरप्रिंट्स होता है, ट्रेस के बाद ऑफ आता है। चलेगा, बाकी जो रिमेनिंग है वो मैं आगे आपको बता दूंगा, ठीक है। बाकी रिमेनिंग मैं नेक्स्ट बता दूंगा। उम्मीद करता हूं आप सबको ये समझ में आया होगा। और दोस्तों इसी तरह आप पढ़ते रहिएगा, समझते रहिए, आपका एग्जाम आ रहा है, अब आपको मेहनत ज़्यादा से ज़्यादा करना है। बस यही कहना चाहूँगा, मन तन से पढ़ो, सफल हो जाओगे। Thank you.